आज की इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं Tata Power स्टॉक के बारे में। इस समय देखेंगे तो अगेन इस समय जो ये ट्रेड हो रहा है ये मेजर सप्लाई जोन के प्राइस पे ट्रेड होते दिख रहा है, जहां short to medium term trader profit booking करेंगे और अगर ये 254 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो फिर अनब्रेकेबल ट्रेंड जो है 320 प्लस तक के लेवल्स को लेकर के जाएगा। हालांकि जो मेजर सपोर्ट थे, हमने जो लास्ट टाइम कहा था 228 और 30 के लेवल को काफ़ी रिस्पेक्टफुली इसने ब्रेकडाउन नहीं करे और जो मेरे एक्सपेक्टेशन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो आगे के ट्रेंड या न्यूज़ को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें अगर आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जुड़ना है तो। यहाँ देखें तो इंडिविजुअल कुछ भी न्यूज़ नहीं है। जो न्यूज़ एक था रिसेंट में TATA MOTORS और पावर को लेकर के वो ऑलरेडी हमने डिस्कस करा, लेकिन यहाँ देखेंगे जो डिलीवरी है वो अभी भी हायर प्राइस पे जो डिलीवरी है वो काफ़ी आउट परफॉर्मिंग दिख रहा है और एक्सपेक्टेशन है कि ये रैली कंटिन्यू करते दिख सकता है। पिछले वन ईयर के रिटर्न अभी भी काफ़ी निगलिजिबल हैं और ओवरऑल जो पावर सेक्टर है वो काफ़ी ट्रेंडिंग है। और यहाँ देखेंगे, इसलिए हमने कहा कि ये जो जोन है ये एक सप्लाई जोन है। 254 के लेवल को ब्रेकआउट करता है तो ये जो अनफिल्ड गैप डाउन हुआ था नियर अराउंड 272 और इसके बाद देखेंगे तो 284 से 90 और फिर 320, ये तीन टारगेट 272, 284 और 320 के तीन टारगेट शॉर्ट टर्म से लेकर के मीडियम टर्म ट्रेडर जो विद इन मैक्सिमम थ्री मंथ भी होल्ड करते हैं उनको ये टारगेट इजीली अचीव होते हुए दिखने वाला है। बिल्कुल पैनिक नहीं करेंगे। शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो यहाँ पार्शियली प्रॉफिट बुकिंग करें क्योंकि मेजरली रेजिस्टेंस के आसपास हो सकता है एक ब्रेकडाउन दिखे और उसके बाद कंटिन्यू हो। लेकिन अगर आप more than six month to one year hold करना चाहते हैं तो बिल्कुल पेशेंसली इस स्टॉक में बने रहें।